इस कंडीशन को बेसिकली हमने पिछले वीडियो में देख ही लिया था operators वाले में, ये operators वाला ही हमने खोला हुआ है। If else मतलब कंडीशनल अगर मेरे को चेक कराने हैं तो हमें इफ और else का यूज करना पड़ता है। तो चलिए इसके लिए एक हम सेपरेट ही फाइल बना ही लेते हैं। यहाँ पर हम लिखेंगे condition, condition dot P H P. इसके यहाँ पर हम php को ओपन एंड क्लोज करेंगे और यहाँ से हम इसको कर देंगे इतने को पार्ट को डिलीट, कंट्रोल एस। यहाँ पर हम डालेंगे conditional operator, condition in conditional statement in PHP, ठीक है, conditional statement in PHP। अब हम क्या करेंगे, php को ओपन करेंगे, फिर php को हम क्लोज करेंगे। conditional statement के लिए हम एक variable बना लेते हैं ए, एक variable हम बना लेते हैं बी, और इसके बाद हम यहाँ पर, अ, इसको कर देते हैं क्लोज पहले तो php को। अब हम आते हैं यहाँ पर कंडीशनल ऑपरेटर को चेक करते हैं। कंडीशनल ऑपरेटर का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स? <coughs> कंडीशनल operators का मतलब, कंडीशनल ऑपरेटर हम यहाँ पर डाल देते हैं conditional statement, statement, ठीक है, conditional statement in PHP के अंदर हम if else का यूज करेंगे, ठीक है, if else, और हमारा else if होता है, फिर हमारा nested if होता है, ठीक है, ये सारे हमारे होते हैं कंडीशनल, ठीक है, nested if else, okay. तो अब हम यहाँ पर सबसे पहले इफ वाले को देखेंगे। तो हमारे पास पड़ा हुआ है एक variable ए जिसके अंदर हमने रखा है हंड्रेड, दूसरा variable है बी। तो हम क्या बोलेंगे, इफ, पहला हम देख लेते हैं इफ वाला कॉन्सेप्ट। अगर ए की वैल्यू हमारे पास बड़ी है वैल्यू बी से, तो हम बोलेंगे A is greater than B. तो ये हुआ इफ वाला ब्लॉक, ठीक है, अगर कंडीशन ट्रू हुआ, ठीक है। लेकिन अगर कंडीशन फॉल्स होता है कि ए बड़ा नहीं होता है बी से, तो हमारा चलेगा else वाला ब्लॉक। तो हुआ हमारा सिंपल सा इफ और else का कॉन्सेप्ट। कंट्रोल एस, और हम इसको आते हैं यहाँ पर रिफ्रेश करते हैं, पीछे बढ़ाते हैं, रिफ्रेश करते हैं, कंडीशनल डॉट पी एच पी को ओपन करते हैं, तो A is greater than B आ रहा है, क्योंकि ए की वैल्यू यहाँ पर हमारा बड़ा है, ए का वैल्यू बड़ा है बी से। अगर ए की वैल्यू में से एक जीरो मैं निकाल दूं तो यहाँ पर ए की वैल्यू छोटी हो जाएगी, तो हमारा else वाला ब्लॉक चलेगा। यहाँ पर बोल रहा है B is greater than A, simple सी बात है, ठीक है। अब हम यहाँ पर देख लेते हैं else if का कॉन्सेप्ट, ठीक है, बियर कर देते हैं, हम यहाँ पर कॉन्सेप्ट देखेंगे else if का, right. Nested if, else if का एग्जाम्पल हम देखेंगे, else if statement. तो इसके लिए हम फ्रेंड्स यहाँ पर क्या करेंगे, एक variable बनाएंगे। अगर ए बड़ा है बी से, तब तो हम बोल देंगे कि हाँ A is greater than B. Else if अगर बी हमारा, सॉरी ए अगर हमारा क्या होता है, छोटा होता है बी से तो हम बोलेंगे B is greater than A, नहीं तो हम बोल देंगे कि A and B is equal, A और बी दोनों बराबर है। तो सिंपल सा इसका मुद्दा क्या हुआ एल्स इफ का कि अगर ए बड़ा है बी से तो बोल देंगे ए बड़ा है, नहीं तो हम तुरंत नहीं बोल देंगे कि बी बड़ा है, हम ये भी चेक करेंगे कहीं ए बी तो नहीं बड़ा है, ठीक है। अगर ए छोटा है बी से, पहले बोला ए बड़ा है तो ए बड़ा है, अगर ए छोटा है तो बोलेंगे बी बड़ा है, अगर ये दोनों में से कोई भी नहीं चलेगा तो हम बोल देंगे कि दोनों इक्वल है। तो else if use करने का मेन मकसद यही है कि अगर मेरे को मल्टीपल कंडीशन चेक कराने हैं तो हम else if का यूज करते हैं, इस कीवर्ड को ध्यान रखना, ठीक है। कब? जब हमें मल्टीपल कंडीशन चेक कराना है। जब मेरे को एक ही कंडीशन चेक करा करके रिजल्ट देना है कि एक ही कंडीशन चेक करना है, अगर कंडीशन ट्रू हुआ तब तो ये प्रिंट कर दो, नहीं तो हमें दोबारा कोई कंडीशन नहीं चेक कराना है, तो वहां पर हमें इस पार्ट की जरूरत नहीं है, तो डायरेक्ट else पार्ट लगा देंगे, बोल देंगे कि अगर कंडीशन ट्रू है तो ये, नहीं तो ये। लेकिन हमारे एक कंडीशन चेक कराने के बाद एक और कंडीशन चेक कराना है, एक और कंडीशन चेक कराना है, एक और कंडीशन चेक कराना है, तो उन सारे कंडीशन को हम if else के अंदर लिख देंगे। कंप्लीट, कंट्रोल एस। तो अब हम करते हैं इसको रन और देखते हैं क्या होता है। इसको हम कर देते हैं रिफ्रेश और एंटर, तो B is greater than A, ठीक है, यहाँ पर वही सेम कॉन्सेप्ट, राइट। और अगर हम यहाँ पर ए की जगह मैं सी यूज कर लूँ, ठीक है, चलेगा, आपको तो समझ में आ ही गया है, कोई दिक्कत नहीं है एल्स इफ का। अब हम यहाँ पर एग्जांपल देखेंगे Nested if का, ठीक है। यहाँ पर ए की वैल्यू बदल करके भी तो दिखाई दिया था आपको मैंने। कंट्रोल एस एंड अल्टर टैब करेंगे, रिफ्रेश करेंगे तो हमारा दोनों आ जाएगा is greater than B, okay, no problem. इसको हम अगर मैं कमेंट भी कर दूं इफ वाला, क्योंकि हम पढ़ चुके हैं, कंट्रोल एस और अल्टर टैब रिफ्रेश, देखो ए इज ग्रेटर किसकी वजह से आ रहा है, इसकी वजह से आ रहा है। अगर मैं दोनों को यहाँ पर इक्वल कर दूं तो हमारा कौन सा वाला चलेगा पार्ट, लास्ट इल्स वाला पार्ट चलेगा, क्योंकि अभी दोनों इक्वल है तो पहला कंडीशन भी फेल हो जाएगा, दूसरा कंडीशन भी फेल हो जाएगा, बस तो बचेगा क्या, इल्स वाला पार्ट। तो अब हमारा यहाँ पर आ जाएगा A and B is equal, देखो A is equal to B, दोनों बी ए बराबर है। तो अब हम यहाँ पर देखेंगे एग्जाम्पल ऑफ Nested if, ठीक है, Nested if else, ठीक है। तो इसमें हमें क्या करना है, Nested if के अंदर एक इफ के अंदर एक इफ होना चाहिए, तो हम बोलेंगे कि इफ ब्रैकेट के अंदर ए हमारा बड़ा है बी से, तो ठीक है आप चेक करो सी को भी, हमारे पास सी वेरिएबल भी बना है यहाँ पर, सी वेरिएबल के अंदर हमने रखा है हंड्रेड, इसके अंदर मैं रख देता हूँ टेन, कंट्रोल एस। हमारे पास ए एंड बी की वैल्यू चलो प्रिंट करके दिखा देंगे पहले तो। ए else if को हम कर देते हैं कमेंट, ठीक है, और यहाँ पर value of A and value of B सबको हम प्रिंट कर देते हैं, ठीक है। वैल्यू ईचो के अंदर आएंगे, ईचो के अंदर हम बोल देंगे कि value of A is equals to dollar A, ठीक है। ऐसे बी और सी तीनों की वैल्यू हम प्रिंट कर देंगे। कंट्रोल एस करके आते हैं, देखते हैं होता है क्या।
एक आया प्रॉब्लम, क्या होगा, कौन सी लाइन में प्रॉब्लम, इसी लाइन में प्रॉब्लम। यहाँ पे हमने दिया है सेमी कॉलन नहीं, सेमी कॉलन नहीं दिया था तो नहीं आया। तो वैल्यू ऑफ ए हंड्रेड है, वैल्यू ऑफ बी हंड्रेड है, वैल्यू ऑफ सी ये है। तो जब हम इसको आ रहे हैं, हम थोड़ा सा Nested if को समझ लेते हैं। यार बी की वैल्यू को भी थोड़ा बढ़ा दो, तीस कर दो, कंट्रोल एस, ठीक है। Nested if में क्या होता है, नेस्टेड का मतलब है कि एक इफ के अंदर दूसरा इफ, तो वहां पर हम कहेंगे Nested if. If else में क्या था, मल्टीपल कंडीशन चेक कराते थे, अगर एक कंडीशन ट्रू नहीं हुआ तो इसको चेक करो, ये नहीं हुआ तो दूसरे को चेक करो, वो नहीं हुआ तो वहाँ पर एल्स इफ था। बट नेस्टेड का मतलब है कि एक इफ लगाया, अगर वह कंडीशन ट्रू हो जाता है तो उसके अंदर घुसो और एक कंडीशन और चेक करो, यह हमारा कहलाएगा Nested if. तो हमने क्या बोला कि अगर ए बड़ा है बी से, ठीक है कोई बात नहीं, अब आ जाओ अंदर, फिर बताओ कि क्या ए बड़ा है सी से भी, ठीक है, अगर ए बड़ा है सी से भी तब तो तुम प्रिंट कर दो A is greater than B and C दोनों से, राइट। नहीं तो अगर ए बड़ा नहीं है सी से तब आप प्रिंट कर दो कि C is greater than A and B, तो ए जो हमारा यहाँ पर सी जो होगा वह बड़ा हो जाएगा ए और बी से। तो ये हमारा हो गया इफ वाला स्टेटमेंट, अगर ये ट्रू होगा तब के लिए इतना काम करेंगे। नहीं तो अगर ए इफ वाला पहला ही अगर मेरा फॉल्स हो जाता है कि ए बड़ा नहीं है बी से, तब हम आ जाएंगे तुरंत if else वाले ब्लॉक में। इल्स वाले ब्लॉक के अंदर फिर हम क्या चेक करेंगे कि क्या, चलो ठीक है यहाँ पर बी ए बड़ा नहीं हुआ बी से, तो बी बड़ा होगा तब तो हम इल्स वाले में आएंगे। जब बी बड़ा होगा तो हम बी से बी को फिर से चेक कराएंगे सी से कि क्या बी बड़ा है सी से, तो अगर बी बड़ा है सी से तब तो बोल दो कि B is greater than A and C, नहीं तो बोल दो C is greater than A and C. तो ये हो गया हमारा इल्स वाला पार्ट, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आएगा। तो जो भी बड़ा होगा यार वो प्रिंट हो जाएगा। तो यहाँ पर देख लो एग्जैक्टली बड़ा, तो वहाँ पर भी हमने प्रिंट किया तो दिखेगा ही कौन बड़ा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ए की वैल्यू बड़ी है सबसे, तो A is greater than B C. अभी मैं ए की वैल्यू को छोटी कर दूँ, ए की वैल्यू को मैं कर देता हूँ यहाँ पर वन, ठीक है, कंट्रोल एस। तो अभी देख लेते हैं सबसे बड़ी वैल्यू किसकी है। तो यहाँ पर वैल्यू ऑफ ए की ये है, ये है, तीस है, तो यहाँ पर बी की वैल्यू बड़ी है तो बी की वैल्यू प्रिंट हो रही है। तो आई होप आपको Nested if का कॉन्सेप्ट भी आ गया होगा क्लियर समझ में, ठीक है। तो कंडीशनल में if Nested if हो गया कंप्लीट। अब हम पढ़ेंगे लूप को, राइट। तो इसको करते हैं यहाँ पर कंप्लीट। Nested if का एक और अगर मैं एग्जांपल दूं आपको यहाँ पर, तो अगर मैं एक variable बना लेता हूँ डॉलर एज, यहाँ पर देते हैं second example of, second example of, अगर ना समझ में आओ उसमें तो Nested if के लिए हम एक variable बनाएंगे यहाँ पर एज, इसके अंदर रख देंगे अठारह। इसके बाद हम यहाँ पर बोलेंगे कि इफ ब्रैकेट के अंदर एज आपका लेस देन है अट्ठारह से, तो हम आएंगे एक आपका चेक करेंगे, अगर आपका एज जो है बड़ा है अट्ठारह से तो आकर के हम चेक करेंगे कि क्या आपका एज सबसे पहले तो यहाँ पर बोलेंगे कि अगर आपका एज छोटा है अट्ठारह से, ठीक है, फिर यहाँ पर हम बोलेंगे कि क्या आपका एज छोटा है सिक्स से, ठीक है। पहले हमने बोला कि अगर आपका एज छोटा होगा अट्ठारह से तो आप आओ अंदर, और उसके बाद फिर एक चेक करेंगे क्या छः साल से भी छोटे हो क्या। अगर छः साल से भी छोटे हो तो you have to you have to drink milk, right. अगर आप छः साल से भी छोटे हो तो आप क्या पियोगे, आपको क्या पीना पड़ेगा, दूध पीना पड़ेगा। ये हमने बोल दिया कि अगर अट्ठारह से हो तो चलो कोई बात नहीं, आ जाओ अंदर। क्या अच्छा छः से भी छोटे हो तो ये नहीं तो you have you can drink water, you can drink water. अगर आप छः साल से बड़े हो तो आप क्या पानी को पी सकते हो, लेकिन छः साल से छो, छोटे हो तो मिल्क पियोगे, राइट। चलो ये हमने इसके अंदर इफ दे दिया। और इल्स वाले पार्ट के अंदर हम ज़्यादा कंडीशन नहीं देंगे, इल्स वाले पार्ट के अंदर हम सिंपल सा एक मैसेज दे देंगे, ईचो डबल कोट के अंदर you can drink soda, you can drink soda बोल दो या फिर you can drink alcoholic beer ही बोल दो, कंट्रोल एस। तो बहुत सिंपल सा एग्जांपल है। हमने एज अगर आपका है, अगर आप अट्ठारह से छोटे हो तो आएंगे एक और कंडीशन चेक करेंगे कि अट्ठारह तक ठीक है छोटे हो, बट छः छः साल से भी छोटे हो तो दूध पियोगे, नहीं तो छः साल से अगर बड़े हो तो पानी पियोगे, और अगर छः अट्ठारह साल से बड़े हो तो तुम कुछ भी पियो यार, सोडा पियो, दारू पियो, बियर पियो, जो मन करे वो पियो। तो ये हमारा एक बेसिक एग्जाम्पल हो गया हमारा Nested if का। तो कंट्रोल एस अल्टर टैब और देखते हैं क्या होता है यहाँ पर। तो you can drink soda and water, क्योंकि यह क्या है अट्ठारह साल से अट्ठारह के बराबर है तो तो पी सकता है आराम से, ठीक है, कुछ भी पी सकता है। अट्ठारह का हो गया है तो बियर, अगर मैं इसको फिफ्टी एट, चलो फिफ्टी एट क्या एट कर देता हूँ, कंट्रोल एस करता हूँ, अल्टर टैब करता हूँ। पहले तो यार एक बी आर दे दो यहाँ पर ताकि यह नीचे जाए, B R control S alt tab refresh, कहाँ पे बी आर दे दिया हमने, यहीं पर एक बी आर दे दो, इचो B R control S alt tab, ठीक है, यहाँ पर आ गया यू कैन ड्रिंक वाटर। लेकिन अगर मैं इसको छः साल से छोटा कर दूँ, तो दो साल का बच्चा है तो वह क्या पिएगा यार, वह तो दूध ही पिएगा। तो you have to drink milk, ठीक है। जब भी आप अट्ठारह साल से बड़े होते हो, बाईस साल के हो, तो आप जो मन करे वो पियो, as your wish, drink soda, beer and E T C, जो मन करे वो पियो। तो हुआ Nested if का सिंपल एग्जांपल। तो इस वीडियो में हम इतना रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे लूप को।